यह है क्लास 6 का इंगलिस का चैप्टर नमबर 8 दस सोंग फ्रॉम हैवर और आज इस चैप्टर के इस वीडियो में कोसन आंसर कप्लीट करेंगे और अगर इसका एक्स्प्लेनेशन भी देखना है तो वो भी इसके डिस्किप्शन में मिले का आपको तो इसका जो फर्स्ट कोस यह मेरे लिए नहीं है यह एक बच्चे के लिए है जो अभी अभी जनम लिया है जिसने कहां पर एक पीजन्ट के घर में यानि एक किसान के घर में अब यह किस ने कहा था यह पूछा गया है कि हूस एड दिस यह किस ने कहा यह पीजन्ट वोमेन ने कहा जो किसान थी उसने तो फिक कर आस्क टू फादर बोर। इस पीकर दे फादर से क्या कहा। तो यहां पर मैंने आस्थ दिया है अज्डेकर आस्क फादर मौर। तू कम विथ हर टू बलेस अन्यूबॉए जाइल। यानि इस पीकर जो थी उसने कहा था फादर से कि वो उसके साथ आए और जो नहा है अब बच्चे ने जनम लिया है उसको आशिरवाद दे कोसर नमबर सी है उनका रियक्षन कैसा था और वो रियक्षन क्यों था तो इसका आंसर हम यहाँ पे दिया हुआ है सी आंसर यानि उस समय यह हैरान हो गई इस बात को जानकर जब उन्हें यह न्यूस पता चला कि एक बच्चे ने जनम लिया है अभी अभी और उसी वक्त वो रिडिंग कर रहे थे किसकी जीजस क्रिस्ट की जनम की बारे में पढ़ रहे थे और उसी समय उस बच्चे ने भी जनम लिया तो उन्हें यही लगा जैसे भगवान का है यह गोड का किसी का इसारा है नेक्स्ट है I have heard this song before I have never heard this song before Can I learn it यह लाइन किसने कही कि मैंने यह काना पहले कभी नहीं सुना क्या मैं इससे सीख सकता हूं तो यह कही थी एक ओर्गन बिल्डर ने ठीक है जो महां पे ओर्गन को सही करने आया था और यह बात उन्होंने पूछी थी फ्रैंक जेवियर ग् इंस्रूमेंट के साथ गिटार के साथ इसको सोंग बना दिया था था तो यहां पे है सैकिंड विच सोंग इसपीकर रिफर्श्ट विएर यहां पे सौंग कौन सा है यह सोंग वही सौंग है जो की फादर मोर ने बनाये था और जिसको चेंज करके जेवियर ग्रूबर्ग इक सोंग में चेंज कर दिया था ठीक है तो यह पोएम थी जो की फादर मोर ने बनाई थी और इसको चेंज कर दिया था ग्रूबर्ग यह उसी कारे के बात कर रहे हैं तो सी पार्ट है इसमें वाट इंट स्पीकर डू विद दा सौंग आफटर ही वेंट वैग उस स्पीकर अब नेक्स्ट लाइन है लेपिजीक वासल लार्ज एंड बिक सिटी यह जिगे थी जो बहुती बड़ी थी और यहां पर बिजी सिटी थी और क्राउडड भी थी तो यहां पर बच्चे जो थे वह अपने आपको लोश्ट फेल कर रहे थे और अनकंफर्टेबल ऐसी इतनी बड़ी भीड में इतनी बड़ी क्राउड में कोसरन है यहां पर जो पूछा हुआ है फूल अर्द चिल्डन रिफार्श तो यहां पर चिल्डन जो है वो कौन है तो चिल्डन के यहां पर नाम लिखे गए है कैरोलिन, जोसफ, एंड्रियस और एमेली बी पार्टे में पू बच्छे जब क्या करते चाहिए जब उन्हें बहुत ही अकेला बन लगता था ठीक है तो यहां पर वो गाना गाते थे जो उनका फेरेट सॉंग था सॉंग फ्रॉम हैवन कोसनासर पर आते हैं हम कोसनासर में फ़र्ष कोसनासर पर पूछा है वाट डिड फादर मोर सी विजिटिड दपूर पीजेंट हट जब फादर मोर जो है उस गरीब के गरीब के घर पहुचे तो उन्होंने क्या देखा तो जब गरीब के घर पे फादर मोर पहुचे तो उन्ह का रही है वैंसी सो फादर मोर जब उसने फादर मोर को देखा तो उनसे पूछा कि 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 आप उनसे कहा कि देखो इस नन्हे बच्चे को क्या कितना अच्छा दिन है आप इसको आसिरवाद देंगे ठीक है यह बात उन्होंने कही थी नेक्स्ट है वाइड़ दा स्ट्रेसर यहां पर ट्रैवल क्यों करते थे इसका अंसर में पहले उसन में भी दे चुका हूं तो फुदबार से दे देता हूं कि उसके जो फादर थे उन बच्चों के वह गलव मेकर थे और एवरी स्पिरिंग में हर्फ जो स्पिरिंग दो होता था वहां पर एक मिला लगता था जह करना पर इनका आंसर मों उन्हों ने इन वाइट के बिएक उम्यूज समय और। जो दिन था उननों स्ट्रेश दिन बना नेक्स्ट है कोक सब्सक्र दिन इसमें वाट वर दॉड कोंसर्ट में बच्चों से क्या करने को कहा गया तो قोंसरिम्स है नहीं बाइटर जनरल जो थे। उन्होंने बच्कों को श्टेज पर बुलाया और उनसे कहा श्टेज पर गाने गाने के लिए। तो चिन्रंस ने श्टेज़ पर गाना गाना स्ट़र्ट कर दिया जिस से की वहां के जो लोग है उनकी गाने को देखकर सुनकर हैरान रहे गए और कुछ समय तक जो है बिल्कुल साथ रहे और फिर एकदम से सभी की तालियों और चिलाहत के से पूरा ओर्टोरियम जो था वो गूझ उठा और और ओडियंस ने खड़े होकर अपने पैरों पर खड़े होकर उन्हें इस्टेंडिंग ओवेशन दिया नेक्स्ट है यहां पर वाट डिड़ दा किंग ऑफ सेक्स नी आस्ट ट्रेश्ट चिल्रंस टू डू कि जो किंग थे मह कि उन्होंने श्रेटर्स चिल्रंस से क्या कहा उन्होंने कहा कि वो उनके पैलेस में आए और इस गाने को सेंग फ्रॉम हैवन को एक स्पेसर किसमस सर्विस के तोर पर उनके लिए गाएं तो यह उनके लिए बहुत बड़ा दिन था तो यह उन्हें मौका मिला को सन 6 है अंसर भी यहां पर दिया हुआ है यह जैस क्यों है क्योंकि जो और गन बिल्डर था उसने यह पर आंसर बताया मैं था और बिल्डर प्ले एंपोर्टन रॉल मेकिंग था सूंग फेमस बिकोज इफ ही हैं नो टेकर अगर वह उस गाने को नहीं लेकर जाता दस सॉंग बैक पातें और ना ही यह फिर राजा और राणी के जो सेक्सिने के थे उनके पास पहुंच पाता नो ही वह सुन पातें और यह इतना बड़ा सौंग बन पाता तो इसमें बहुत बड़ा रोल था उनका भी जो लाश्ट कोसन है यह है वाट डू यू ठिंग ता स्ट्रेशर लिए वेर लेपिज्र वास लांज यहां पर नाँसर है कि वह इसलिए महसूस करते थे क्योंकि वह few वैलि एक छोटी सी वैली में रहते थे गाटि में और लेपीजी जहां पर व hanya समान को बेचने आते ते वह इस बांपिज आचे था प seus बहुती ज्यादर लोग रहते थे और बहुती क्राउड़ेट प्लेस था ठीक है बिजी और क्राउड़ेट प्लेस हर लोग काम करते रहते थे और मतब भीड़ भारवाली जिगह थी उस सिटी था वह मुराइवर द चिलनर वार वेरी जंग यहां तक जो बच्चे थे वह सिक महसूस करते थे तो यह चैप्टर के सारे कोशन से मैंने हाँ पर आपको कम्प्लीटली एक्स्प्लीन कर दी है और इसके जो इतनी भी एक्सोसाइस है और जो बागी का बचा हुआ पोर्शन है वो भी मैं जल्दी ही चैनल पर अपलोड कर दूँगा और अगर आपको इस जैप्टर के एक्स्प्लेनेशन आपना है तो उसका लिप भी इस वीदियो के डिस्क्रिपशन में मिल जाएगा आप वहां से क्लिक कर सकते हैं यह और इसकी एक्सोसाइस का जो लिंक है वो भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिशन में जल्दी ही अप्लोड कर दूँगा जहां से आप उसके लिंक को क्लिक करके उन वीडियो को देख सकते हो और नेक्स्ट बात यह है कि थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो और है वाइव नाइस डिए